मोबाइल फटने से डगरुआ के युवक की मौत दिल्ली में हो गई उसके परेजनों का रो रो कर बुरा हाल है वहीं कई लोग ये चर्चा करते हुए सुने गए कि मोबाइल फटने से मौत कैसे हो सकती है बुरुतक डगरुआ प्रखन के जाबर गाम के निवासी मौमद अखला का 20 वर्ष पुत्र आदिल था वो दिल्ली के आजाद मार्केट में रहकर काम करता था फोन पहले चार्च के लिए लगा दिया था आदिल के साथ काम कर रहे उसके रिष्टेदार ने बताया कि आदिल काम से लोटने के बाद मोबाइल में गाना सुनता था थोड़ी देर में कहीं से गूम कर आया ही था कि चार्ज रहित मोबाइल में एर पिन डाल दिया और कानों में पिन लगा कर मोबाइल चालू कर दिया इसी दौरान मोबाइल फट गया और उसकी घटना स्थल पर ही मौत हो गई लोगों ने उसे अस्पिताल में भरती कराया लेकिन डॉक्टर ने वहां रुद घोशित कर दिया डॉक्टरों ने बताया कि कान से मस्तिष्क तक जाने वाली नस पूरी तरक्षति ग्रस्थ हो गई इसी कारण उसकी मौत हुई आदिल अपने परिवार का इकलौता कमाने वाला था पिता मुहमद अखलाक ने बताया कि उसे अब भी पूरा भरोसा नहीं हो रहा है कि मॉबाइल ने उसकी जान ले ली वहीं उसकी लाश देखने वालों ने बताया कि कान और मस्तिष्क का हिस्सा फटा हुआ था देश और विदेश की हर तरह की न्यूज को हिंदी में सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल लोकमत न्यूज हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले